गौडजिला कॉंग दे न्यूव एंपायर टेटर्स पर आ चुकी है और यह कावी जादा भवाल लग रही है आई मीन इसको मैं मॉस्टर वर्स की बेस्ट मूवी बोल सकता हूं क्योंकि यह हूमन का परस्पेक्टिव नहीं बलकि मॉस्टर का भी परस्पेक्टिव पर इस ब वाद करते हैं हम उस सवय से जो कि ट्रेलर देखते ही हम सब के मन में आया था और यह था कि स्कार किंग के पास एक क्रिश्टल है जिसके मदद से वो शीमू को अपने इशारों में नचाता है ये क्रिश्टल शीमू को फिजिकली तो हाम नहीं करता है बट ये साइकिक वे में उसको बहुत ज़्यादा टॉचर करता है इसलिए वो मॉंस्टर जिसने अर्थ पर आइस ए चला दिया था वो स्कार किंग के अंडर काम कर रहा होता है अब यह क्रिश्टल की ओरिजिन तो अनून है बट यह मुश्ट पॉबैबली क्रिश्टल शीमू के शरीर से ही निकले होंगे जिसके वज़े से ही ये उसके उपर इंपक्ट डालता है आप उसके शरीर में ऐसे क् गॉट्जीला के स्केल्स रहते हैं जो की रेडियेशन एब्जॉब करने की शमता रखते हैं जिसको यूज करके कॉंग गॉट्जीला के एटॉमिक ब्रेथ को काउंटर करता है और उसके बाद से वो उसको एक टक्कर दे रहा होता है ये पहली बार नहीं होगा कि the most powerful character in the movie को उसी के किसी अन्स का इस्तेमाल करके हराया या दबाया जा रहा है देखा जाये तो जहां पर एवी के लोग रह रहे थे वहां काफी ज्यादा क्रिश्टल्स थे जो कि most probably शिमू के पावर के वज़े से ही बने होंगे ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्यूंकि जो character अर्थ पर से absorb कर लिए हैं तो most probably यहां पर ऐसा हो सकता है कि जब अर्थ radioactive होगा तब वहां पर शिमू ने radiation को absorb कर लिया और उसके बाद अर्थ को ice age में ला दिया और यह crystals तभी form हुए होंगे और इसलिए इन crystals में भी वो psychic powers थे जिनको यूज करके यह hollow earth में मौजूद AB लोग help की पर में थी या फिर कहें surface world में थी अब आते हैं अंगले सवाल की और जो कि यह है कि मौथरा ने return करते ही यहां पर गौडजीला पर हमला करके उसको क्यों रोका और गौडजीला उसके एक हमले के बाद से वहां पर रुक भी गया ऐसा क्यों इसके अलावा यह मौथरा वाप जिसको पहले ही hint कर दिया गया था अब यहां पर जिस तर उसको वापस आते दिखाया गया है यह थोड़ा magical way में हो गया लेकिन हो सकता है कि वहां पर उसका cocoon होगा जो कीजिया के वज़े से ही या खिफिर कहें उसके आने से ही activate हुआ होगा एन मौथरा के आते ही उसके पा कि उसको वापस आते ही सब पता था कि उसको क्या करना है किसको रोकना है और किसकी मदद करनी है और किससे मदद लेनी है अब देखो बाई Monsters के यूनिवर्स में जादू तोना तक शुरू हो चुका है तो यहां पर अब logic ढोडने से भी मिलने वाला नहीं है बर जो एक satisfactory reasoning जो की directors के तरफ से या फिर मैं comprehend या फिर theory में बना कर दे पा रहा हूं उसको अब सुन होता कि जो भी आप देख रहे हो उसको digest करने में आसान हो क्योंकि ये बात आप deny नहीं कर सकते हैं कि ये movie तो बावाल थी और देखने में मज़ा आ रहा था एक चीज़ जो मुझे काफी अच्छी लगी वो ये है कि स्कार किंग को मरने में एहम रोल शीमू का था जहां पर उसने स्कार किंग को जमाया जिसके बाद कॉंग उसको पोड़ देता है क्योंकि इतने सालों से जो टॉर्चर स्कार किंग का सहा था वो शीमू था तो उसका ये हक तो बनता है इसके अलावा गर आप ध्यान दोगे तो स्कार किंग के आँकों में एक वाइट पुतली तैप की थोई सी देखने को मिलेगी जो की ऐसा मुझे ट्रे विजन होगा और वो ये हो सकता है कि जो पाष्ट में कार किंग और गौडजीला लड़े होंगे तो वहाँ पर गौडजीला के रडियेशन के वज्चे से ही इस चिंपैंजी के आखों में थोड़ा सा ये एक वाइट परत आ गया होगा क्योंकि हूमन के उपर भी ऐसा ही इ जिला सा लड़ा था नाकी कॉंग जो कि आज तक हमें लग रहा था क्योंकि हम लोगों को वाल्स में बने वे कुछ पेंटिंग देखने को मिल गए थे मॉंस्टर वर्स के अंदर मॉंस्टर वर्स की जो माइथोस है या फिर के हिस्ट्री है उसका हमें एक क्लियर आइडिया यहाँ पर मिल जाता है और यह देखकर अच्छा लगा कि अब मॉंस्टर वर्स की कहानी शैलो नहीं बलकि उसमें भी डेफ्ट आ चुका है अब मॉवी में एक छोटे बंदर को दिखाए गया है जिसका नाम शाय तक जूको होगा जो कि शाय तक आगे जाके कहानी में एहम प्रोल अदा करें देखा जाये तो यहां से कहानी अब दो डारेक्शन में ही जा सकती है जिसमें गॉडजीला और कौंग दोनों ही अलग-अलग रास्ते में जाये बात करें गॉडजीला की तो आप इस मूवी में देख सकते हो कि गॉडजीला की मोबिलीटी काफी जादा हो गई है और वो फाइट में भी काफी जादा इवाल्व हो चुका है देखा जाये तो गॉडजीला अपने प्राइम स्टेट में पहुच चुका है और अर्थ में मुझे तो नहीं लगता कि ऐसी कोई थ्रेट अब बची होगी जो कि गॉडजीला को टकर दे दे क्योंकि को ओर या फिर कहें एलियन से मिल सकती है तो या तो गॉडजीला को छोड़के स्पेस में जाना पड़ेगा या फिर स्पेस से कोई अर्थ में आएगा जो कि गॉडजीला को टकरते क्योंकि लाश्ट टायंब जब को इस पेस का बंदा हमें यहां पर देखने को मिला था वाले मूवी के अंदर जो उसकी भावकाली बनी थी भाई वो गजब की थी जहां पर फुली चार्जीन होके आता है और उसके एक कदम से उसके शरीर से निकल रहे रेडियेशन से आसपास की बिल्डिंग गल रही थी पिखल रही थी और वहाँ पर उसने जो किंग इडोरा को टकर दिया था और हराया था वो सबसे बवाल मेरे हिसाब से तो है तो अर्थ में ऐसा कुछ भी नहीं है जो अब गॉडजीला को चैलेंज कर सकता है इसलिए इसको अर्थ से बाहर भेजा जाएगा और क्योंकि गॉडजीला के हिस्ट्री में आप देखो तो एक स्पेस गॉ प्लस उसमें भी कई सारे मिस्ट्री जिसका एक जलग तो हमें इस मूवी के अंदर देखने को नहीं मिलेगा ताकि फैंस को कोई फॉल्स होप ना मिले कि इस फ्रैंचाइज का आगे में कोई पार्ट आने वाला है अपार्ट फ्रम अरूर जो कि शाय तक जूको का हो सकता है मतलब कि वो छोटे मंदर का या फिर मौतरा के भी हो सकता है क्योंकि एक ही बार सुन पाया था और वो भी उस वक्त जब मैं देटर छोड़ के जा रहा था तो मैं उसे ठीक से कॉम्प्रियेंट नहीं कर पाया कई लोग ये सवाल पूछ सकते हैं कि एन में गौडजीला ने आसमान की और अपने सारे अटॉमिक ब्रेथ को क्यों छोड़ दिया तो बहुत अगर आपको याद हो तो वहाँ पे आते ही शिमुने आसमान में अपने अटॉमिक ब्रेथ को छोड़ा था जिसके वज़े से हो हो सकता है कि अट्मस्फेर वहां का जम गया हो या फिर कुछ इंपक्ट हुआ हो उसी को काउंटर या फिकर नूट्रलाइज करने के लिए ऐसा किया हो या फिर ऐसा भी हो सकता है कि यह हमारे लिए एक हिंट था कि गौडजीला अब अपने आने वाले मूवी के अंदर शाय मिल गए होंगे आपको यह भी पता चलिया होगा कि मूवी कैसी थी और इंडिंग एक्स्प्रेनेशन भी आपको अच्छा लगा हो गर ऐसा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा ताकि आप ऐसे वीडियोस मिस्स ना करें इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा है जो कि यह लोगों की मदद करें अपना खयाल रखें एंड कीप मुविंग फॉवर्ड कर अट लगा कर आगे बढ़ते जाए थाइंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो स्टे ट्यूंड